मात्र तीज दिन बाकी और लोग प्रत्याशियों की खिस्मत का फैसला कर लेंगे जनता जनारदन है और उन्हें पता है कि किसे सत्ता का ताज पहनाना है और किसे उखाड फेकना है कॉंग्रिस और भाजपा के संभावित प्रत्याशियों की ओर से धुमाधार प्रचार किये जा रही है शुकरवार को कॉंग्रिस नेता प्रदीप गिल चाय के कारिक्रम पर निकले गाउं रायचंदवाला में तीन से चार प्रोग्राम करते हुए प्रदीप शहर के इंद्रा कॉलनी पहुँचे मीडिया से बात करते हुए गिल का कहना था कि चाय के कारिक्रम के दोरान लोगों ने खुब सत्कार और अपनी समस्याओं से रूबरू करवाया एक बड़ा एलान करते हुए उन्होंने कहा कि उनके लिए राजनिती में पैसा प्रात्मिक्ता नहीं है अगर जनता के आशिरवाद से वो विधायक बने तो ये वादा करते हैं कि जो सेलरी उन्हें 5 साल तक मिलेगी उसका वो एक पैसा भी नहीं लेंगे बलकि वो पैसा चनता की भलाई के लिए इस्तेमाल करेंगे भारम मरेंगे कि मेरी जो भी तनका 5 साल तक आएगी उसका एक नया पैसा भी प्रदीब गिल अपने घर में अपने परिवार में अपने किसी भी नीजी काम में यूज नहीं करेगा वो चाए गरीब बेटियों की साथी हो एजुकेशन हो गरीब बुढों की सेवा के लिए जाए वो उनकी कोई समाल नहीं हो रही है उनकी कोई बड़ी बिमारी से जूज रहे हैं प्रदीब गिल ने ये भी कहा कि उनके लिए प्रात्मिक्ता है कि जो वो दो लाख रुपए मिले वो इसे जनता की समस्चाओं को समाधान करने में अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद